आईए सुनते हैं चित्रा मुगदल जी की कहानी इस हमाम में आज उसकी घंटी नहीं बजी नहीं आई आवास सुनाई दी रोज सुबे दर्वाजे के बाहर से उसकी आवास सुनाई पड़ती बाई कच्रा इसी तर्ज में वो यानि अंजा हमारे लंबे कॉरिडोर से जुड़े हुए हर फ्लाट की घंटी बजाती हुई कच्रा शब्द का उच्चारन करती फिर कच्रा लेने उसी फ्लाट के सामने पहुँच जाती जिसकी घंटी उसने सबसे पहले बजाई थी ऐसा शायद वो सुविधा के लिए करती थी कि तब तक हर फ्लाट का बाशिंदा अपने अपने घर के सामने कच्रे का डिबबा रख देगा और अंजा को व्यर्थ प्रतीक्षा नहीं करनी पड़ेगी दस माले की उची इमारत के हर घर से उसे कच्रा इखटा करना पड़ता था लोगों को भी आदत हो गई थी वो उसकी घंटी पैचानते थे सुबे की व्यस्ता के बावजूद लोग उसकी अवाज सुनते ही दर्वाजा खोल अपना कच्रे का डिबबा बाहर रख देते और बिना अंजा की प्रतीक्षा की होगे अपने काम में लग जाते अंजा एक एक का कच्रा क्रमशह अपने प्लास्टिक के भारी जाबे में उडेलती खाली डबबा यथा स्थान रख कर दूसरे फ्लाट के दर्वाजे पर पहुँच जाती बाद में लोग अपना अपना डिबबा सुविधा नुसार उठा लिया करते शुरुआत के दिनों में मैं भी ऐसा ही करती थी ठीक पॉने नौ बजे घड़ी देखकर सुमेश दफ्तर के लिए निकल पड़ते मैं बैग उठाकर उन्हें लिफ तक छोड़ने के लिए दर्वाजा खोलती तो खाली कच्रे का डबबा घर की डेरी से सटा रखा होता शायद ये बात सुमेश कई दिनों से गौर कर रहे थे कि कच्रा वाली कच्रा तो लेकर चली जाती है मगर मैं इस बीच खाली डबबा जियोंका त्यों पड़ा रहने देती हूं घर से निकलते ही सबसे पहले खाली डबबे के दर्शन उन्हें अब शकुन प्रतीत होते उनके इस वहम से परिचित होते ही मैंने अपनी आदत बदल ली थी और ऐसी स्थिती में मेरे और अंजा के अपचारिक परिचे ने आत्मियता की प्रगारता ग्रहन कर ली थी अब होता ये था जैसे ही उसकी घंटी बचती मैं फॉरन अपनी व्यस्ता जटक कर डबबा उठा अंजा के सामने पहुँच जाती और उसे तुरंट खाली कर देने के लिए कहती एक आत रोज तो इस परिवर्तन से उसे परिशानी हुई थी कच्रे का जाबा 58 नंबर वाले फ्लाट के सामने ही वो हमेशा की तरह छोड़ाती थी पुछे बिना उससे रहा भी न गया मुहासे भरे सावले गालों की उभरी गोलाईयों के नीचे कुछ अधिक फटे होटों में वो अर्थपून धंग से मुस्कराई थी इधर कच्रे का डबा चोरी नहीं होता उसके गलत मतलम निकालने पर एका एक दिमाग भनना उठा था सुबे का वक्त था सैयत होकर जवाब दिया ये बात नहीं है अंजा असल में साब को दर्वाजे पर पढ़ा हुआ खाली कच्रे का डबा आप शकुन लगता है बस इसलिए क्या? उसका मुँ अच्रश से खुलिया आँखे पटपटा कर बोली साब इतना शिखेला पडेला मानूस होकर ये सब बात मानता है क्या? आजकल तो अपन लोग भी इस बात पर विश्वास नहीं करते फिर चनभर निर्विकार भाव से देखा मैंने उसे फिर खाली डबा अलग भग उसके हाथ से चटक कर अपना दर्वारजा बंद कर लिया इस प्रशन का जवाब भी क्या था मेरे पास? जबरन सहेजा हुआ तटस्त भाव रसोई तक पहुँचते पहुचते मोम सा पिगलने लगा एक तऱ से मुझे उसका ये कटाक्षपून प्रशन अच्छा लगा था क्योंकि उसके प्रशन में जिग्यासा की तीवरता की अलावा सोमेश की वहमी व्यक्तित्यों के प्रती तरसकार का भाव भी था इतना शिखेला पढ़ेला मानुस अंजा के ये शब्द व्यस्तता के बावजूत मस्तिश के समवेदन तंतूओं में दुपके हथोड़े की धमक से निरंतर बज़ते रहे थे लगा था अभी अंजा को अपने करीब बैठा कर वो सब बता दूँ मैं एक नहीं कई कई वहमों की चोट से छिदी हुई हूँ और शुश्क्ता की हद तक जीवन मोह से विमुक्त और जब अंजा की आँखों का प्रतिपल गहरा होता विसमें एका एक उभास बनकर सोमेश के व्यक्तित्व पर गिट्टियां उचा लेगा तो शायद मैं एक सुख़ द्राहत मैसूस करूंगी एक मामुली कच्रे वाले का उभास मेरी अपने टीसो पर ठंडा फाहा होगा ऐसा हूँ नहीं पाया उसे अपने करीब फुरसत से बैठा तो नहीं पाई बस परस पर बोल चाल निश्चे ही बढ़ गई ये भी सोमेश से चुपा नहीं रहा अपनी नाराजगी वो दबा नहीं सके एक रोज जुझला कर बिफरे कच्रा देने में इतना समय लगता है बात सुनकर भी मैंने अंसुनी कर दी मेरी ये डिठाई उन्हें बेहद नागवार गुजरी मेरा नहीं तो अलोस परोस वालों का तो लिहास करो सुनकर विद्रो की एक तडपसी कौंदी चीखों का ढका दबा सलाब फटने को हुआ किन्तों हमेशा की तरह सब भीतरी भीतर अंतस की गहराईयों में फूटता रहा बहत पहले अपनी घुटन की अभिवक्ती दी थी चश्मा उतार कर अपनी आखें दिखाई थी इन आखों में देखने की शक्ती है मस्तिश्क सोचता भी है रिदय में समवेदन शीलता भी है सुनकर सुमेश हस दिये थे तुम्हारी आखे सचमुष खुबसूरत हैं दिवा पर देखने के लिए उन्हें चश्मे के सहारे की जरूरत है फिर जो निरने लादने का सिलसला शुरू हुआ उसने शायद मेरे कंधों की मजबूती पहचान ली थी शादी के चार साल बाद समीप हुआ था मेरी खरीदी हुई स्लेट तथा रंगीन चौको का डबबा न जाने कहां पढ़ा होगा सुन्दर जिल्द वाली अक्षर ग्यान की किताबें अपने उपर रखी जाने वाली नन्ही कोमल उंगलियों के स्पर्श से वंचित न जाने किस दराज में पढ़ी धूल खा रही होंगी पास साल का समीप मेरी काप्ती हुई टांगों से लिप्टा चीखें मारता रहा मदर ने अंक में भर कर उसे बहलाते हुए गोद में उठा लिया था और सांतोना से मेरे कंदे धपतपाते हुए कहा था कीप पेशिंस भावी भाईया सोमेश को देखकर लोटे थे भावी ने कहा था उन्हें तो MA या PhD से नीचे पढ़ी लिखी लड़की चाहिए ही नहीं कही महिने तक मुझे देखता खाने के बावजूद सोमेश के घरवालों ने मेरे संबंद में ब्याकर निर्ने लटकाए रखा था शादी हो जाने के काफी अर्से बाद मौसी ने बताया था चश्मे के बावजूद उन्हें इतनी सुन्दर लड़की ढूने नहीं मिली थी लड़कियां तो बहुत देखी गई थी पर सुन्दरता, शिक्षा तथा जन्पत्री का मिलना और बत्तिस गुणों तक का मिलना मेरे साथ ही संभव हो पाया था और इसलिए निर्ने में समय तो जरूर लगा पर हुआ मेरे पक्ष में उस रोज की घटना सालों हो गए मगर आज भी याद करते हुए सिहरती हूँ सोमेश दफ्तर के लिए निकल रहे थे और सहसा उनके दर्वाजे के बाहर होते ही मुझे याद आया कि मैं जल्दबाजी में उन्हें रुमाल देना भूल गई हूँ लपक कर दर्वाजा खोल कॉरिडोर में पहुची तो पाया कि वो लिफ्ट के सामने खड़े उसके उपर आने की प्रतिक्षा कर रहे हैं सुनिये मैंने रुमाल वाला हाथ आगे बढ़ा कर उन्हें पुकारा तो वो एका एक मुणे और तमतमाय से मेरे करीब आकर तकरीबन बहाँ से घसिर्टे होए भीतर खीच के ले गए और इतनी जोर का धका मारा कि मेरा पूरा शरीर जड़ से उखड़े पेड की तरह ड्रॉइंग रूम की दिवार से टकरा गया सुन होती दे काले काले दब्बों से भर गई आँखों से मैंने उनका चेहरा कोशिश कर देखा था वो लगबग चीक से रहे थे एंदा ऐसी हरकत मत दोराना समझी कितना भी जरूरी काम क्यों नहों एक बार मैं घर से निकल गया तो समझो निकल गया पीछे से कभी न बुलाना दफ्तर में फोन भले ही कर देना उस वक्त अम्मा कुछ दिनों के लिए हमारे साथ थी मेरे प्रकृतिस्त होते ही उन्होंने मुझे सोमेश के वहमी प्रकृति प्रक्ष और उसकी प्रामानिक्ता पर लंबा चोड़ा भाशन दे डाला था कि ऐसी टोका टोकी से इस तरह के बनते हुए काम बिगड़ जाते हैं इन सब बातों का तुम्हें ध्यान रखना होगा बहू सोच विचार कर चलने की हमारी कुल परंपरा है हम बीस बिस्वों आले कानिक उपजो ठहरे रूडी और पाखंड के बवंडर में घिरा आहत मन शोब और पीड़ा से छटपटा उठा था भाईया भावी के प्रती आकरोश की उबरी चिंगारी शने शने जवान आग की शकलक तियार करती जा रही थी कि तब ही अचानक अंजा से भेट हो गई थी और जान बूज कर मैंने उससे संसर्व बनाना शुरू कर दिया था ताकि उच नीच की कुलीनता अकुलीनता से भावित रहने वाली सोमेश की भावनाओं को मूँ बरा सकूं एक दुपहर गेरी नीन में घंटी की अवाज सुनकर जब मैंने दर्वाजा खोला तो पाया सामने कच्रे वाली अंजा खड़ी है समझ में नहीं आया इस वक्त वो क्यों कर आ सकती है उसके असमय आने का प्रयोजन पूछना ही चाहती थी कि तब तक वो साधिकार भीतर दाखिल हो गई पता नहीं क्यों मुझे उसका आना अच्छा लगा उससे बैठने के लिए कहकर फिर चाय बनाकर उसे दो कपों में छान एक का पंजा को थमा उसके निकटा कर बैठ गई अकसर जब कभी उससे सुबह फ्रिश का ठंडा पानी पीना होता तो वो मुझे से ही मांगती थी मैंने संकोच पानी गिलास में डाल कर उसे थमा देती गिलास में पानी लेते हुए वो संकोच से सिकुड जाती कहती बाई एक तुमीच हो जो अप उनको बोईच बरतन में पानी पिलाता है जिसमें खुद पीता है नहीं तो अप उनको लोग असीच कप में पानी देता है जो कचरे में में फेकने वाला होता है समझते हैं हम इंसान नहीं मैला है मैला वो बिना कुछ बोले फॉरन चाय सुड़कने तनमे हो उठी उसके द्वारा ही कुछ कहे जाने की प्रतीक्षा करती रही उसका चिंता मग में चहरा काफी उदास लग रहा था मैंने हमीशा हसते हुए मजाग करते हुए देखा था उसे बलके सुबह मुझे उसके रसीले बद कहाओ की वज़े से प्रतीक्षा रहती थी कि भीट होते ही वो कोई न कोई टीका टपनी से बात करेगी या फिर कुछ फूर किसम के मजाग जो मुझे वस्तुता अच्छे लगते थे हमारी वीश्तुकी बैठी चुपी मैंने ही तोड़ी क्या बात है अंजा आज तुम बड़ी परिशान नजर आ रही हो हाँ वो बाई मेरे को कुछ रुप्या चाहिए था वो संकोच से सहमती हुई साहस कर बोली रुप्या कितने की जरुवता पड़ी जोपड़ा लेना मेरे को उसकी बात संकर मुझे अच्रच हुआ अपनी जिग्यासा दबा नहीं पाई घर नहीं है क्या तेरे पास है पन कहकर वो अपने मन की दुविधा जेलती कुछ पल में मौन हो आई लेकिन चाय खत्म होते नहोते वो अपनी सारी परिशानी ब्योरेवार बता गई उसने तथा उसके तीसरे पती ने मिलकर खार जोपड़ पट्टी में एक जोपड़ी ली है जिसके लिए एक डेड़ सौ रुपया डिपॉजिट और पंदरा रुपय चालू भाड़े का जुगार करना था मैंने देखा घर के विश्य में बताते हुँ इसका उदास चेहरा फूलों सा निखराया है अभी वाला घर में नल भी है विनिस्पैल्टी का संडास भी हसी रोक नहीं सकी थी जाने के पहले डेड़ सौ रुपय मैंने उसकी हथेली पर दिये अंजा की आखे अनाया स्नेहल कृतिग्यता से भीग गई अचानक जुकी तो उसका हाथ मेरे पैरों पर टिग गया बाई आपकी जैसा दिल किसी का नहीं देखा अपन घर मुझे अंजा को मनपसंद घर मिल जाने की खुशी हुई थी अपना ये फ्लाट मुझे कभी भी घर की तरह नहीं लगा जिसका फर्श दूसरों के घरों की छट है और छट किसी और के घर की समीन दो दीन कहानिया लगातार पढ़ गई थी आँखों में दर्थ सा मैसूस होने लगा था पता नहीं चश्मे का नंबर बढ़ गया है या दोपहे भर लगातार पढ़ने का नतीजा था कहानी की परत्र का सिरहाने लगा कर रग दी चश्मा उतार कर दोनों हथेलियों से दुखती आँखों को हलके हलके दबाया एक सुख़द राहत से पलके तंद्रिल होटी नहीं नहीं मैं सोना नहीं चाती सुमेश मैं सूसी नहीं करते कि अब मैं पढ़ते पढ़ते ठक गई हूँ सोते सोते ठक गई हूँ दिन भर की टेवल कुरसियां कुशन जारते पोचते ठक गई हूँ, सिर्फ उनकी और उनकी ही बाते सुनते सुनते ठक गई हूँ, ना किसी के संग उटना बैटना, ना कहीं मन मताबिक आना जाना, आना जाना भी हो तो सुमेश की उस पस्तिती का दवाव हर पल किसी पीछा कर आते होई व्यक्ति की कड़ी निगरानी के आतंग सा मन को बंधग बनाये रखता है, अंजा से मैंने अपनी सुबन का जिक्र किया, तो वो सुजाओ देती सी बोली थी, बाई, अख़्ा दिन काय को घर में पढ़ा सड़ता है, दूर किसी ऑफिस वफिस में काम धंदा देख उसकी बातों ने सचमुझ घेरे को तोड़ने का विद्रो पैदा कर दिया था, सुमेश को बिना बताया, एक स्कूल में मैंने अध्यापिका के लिए प्रात्ना पत्र भेज दिया, साक्षातकार का बुलावा आने पर चुपचाप साक्षातकार भी दे आई, अचानक एक द नौकरी की तुम्हें क्या जरूरत आपड़ी? समीब के चले जाने के बाद मैं दिन भर घर में अकेली पड़ी रहती हूँ, बस यही सोचकर आवेदन पत्र भेज दिया था, समय ही काटना है न, लिख पढ़ कर भी तो समय कुझारा जा सकता है, कितना? औरते और भी बहुत से घरों के काम करती हैं, तुम उन से निराली हो, निराली नहीं हूँ, मगर वो बच्चे भी तो पालती है, दिवा, उनकी आवाज उत्तेचना से कापने लगी, तुम्हारे वाहियात तरकों के फेर में मैं नहीं आने वाला, घर में रखका समीब की जिंदगी नहीं बगार पता नहीं हराम क्या चाहती है, पांच लाग का फ्लैट है, बच्चा आराम से सिंधिया में पढ़ आया है, खाम का आसू टुपकाने की आतत पढ़ गई है, वो भी ठीक आफिस के लिए तैयार होने के समय ही रेड मार कर रख दी, मलोत्रा वाला अनुबा दाश तैय होने से रहा, मातरूम का दर्वाजा बंद करने से पहले उन्होंने मुझे अगनेय नेतरों से घूरा, फिर आदेश पर इस वर में बोले, फिजूल के तेवर दिखाने की जरूरत नहीं है, इन्हें अभी इस सिविक्त पत्र लिखकर मना कर दो, ताकि वो किसी और को तुम्हारी ज पेसिंग को सुरक्षा की चार दिवारी का भ्रम बनाए, क्यों पेट में निवाले डालने की मजबूरी को जीवन का तालमेल और अपने समझदारी जैसे अर्थीन शब्दों की आड में जी रही हूं, अंजा के लिए नहीं, उसका और मेरा समाज, समाज का जीवन दर्शन अलग-अलग है, बाथरूम से बाहर आकर सब कुछ पटका-पटकी वाले मूड में स्वतह किया गया, मेरे निकाले हुए कपड़े ना पहन कर दूसरे निकाल लिए गए, पॉलिश वाले जूतों को परे सरका कर गंदे सैंडल पहने गए, रुमाल भी दूसरा ढूंडा गय पर शायद मिला नहीं, अतारोश में वो भी साथ नहीं रखा गया, दर्वाजा इतनी जोर से बन किया गया कि बड़ी देर तक कानों में एक अजीब सी बनाहट गुँचती रही, बनाहट गुचती रही, उठकर दर्वाजे तक मैं भी नहीं गई, हमेशा ही समझोते को प्र रुपे की ये नौकरी मुझे अपने डंग से खड़ा तो रहने दे सकती है, फिर ग्रिना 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 का विराम बहाओ कबसे अंतर की अंदेखी गोहाओं में अभाद बैता रहता था, मुझे आभासी नहीं हुआ, एक शक्स के इतने हिस्से कैसे कर दिये जाते हैं, बेटी, बहु, पत्नी, मा, नारी, पैदा होते ही उसे समझाना शुरू कर दिया जाता है, कि उमर के हर टुकडे को दूसरों की सुवधाओं के अनुकूल आत्मसात करके जीने में ही उसका जीना है, एक निरधारित स्वीकार, क्यूं, आखिर क्यूं, तक्या अमीबा की शक खीच कर एफ और एपल लिख दिया था, कहीं 1,2,3,4, रात को सुमेश महमानों के कमरे में ही सो गए, सुबह पता नहीं कब उठकर चले गए, धो बज़े तक नींदी नहीं आई, उठी, मेडिसन बॉक्स से कंपोज निकल कर खाई, तब कहीं जाकर आख लगी, किसी भी काम के लिए उठने की इच्छा नहीं हो रही थी, लेकिन कच्रे वाली अंजा की घंटी और साथ साथ उची हुई लहकदार आवाज में चुमबक सा खीच लिया, उठकर रसोई में आई, तो हाथ यंद्र चलित से फ्रिज पर चले गए, देखा दूद की चारों बोतलें स्टै पानी नहीं हुई, ये सब मुझे तकलीफ ना पहुचाने की भावना से नहीं किया गया है, बलकि ये दर्चाने का प्रयास है कि तुम्हारे बेगैर भी इस घर में पत्ता खड़क सकता है, मैं कच्रे का डबबा उठा कर फूरती से बाहर आई, बाहर खड़ी वो मेरी प्र करके हस दी, पर अंतु मैं ना हस सकी, शून ये दृष्टी से उसके कच्रे के जाबे को घूरती रही, रात साब से लफड़ा हो गया था, अंजा मेरी खामोशी पर तिक्त होती गंबीर हो आई, हाँ मैंने संशिप्त सा उत्तर दिया, मरजजात, कोई-कोई छोड़के बोल उसे शायद इस बात की परवा नहीं थी, कि इस तरह की करवाहत हमारे भीतर भी उठती है, किन्तु ऐसी आशालीन शब्दा भिव्यक्ती में हम उसे कहने सुनने के आदी नहीं होते, अंजा का अक्रोश पीछे लोटता कहीं अपनी अंत्रनाओं की गलियों में भटकने लग पगार बोलेंगे तो फकत असी रुपिया, साला जब देखो तब बेज देता था इस ठाउस के में साब के पास, अंजा पांच रुपिया उधार मांग कर लेया में साब से, दारू भी मेरे पैसे की पीता और धुट तोकर हुड़ी भी मेरी तोड़ता, बच्चा लोग दो रादरी वाला अकेला भी तो नहीं रहने देता, कहते कहते हैंजा की अखिया पनिया आएं, एक दिन हम भट्टी वाला सेट सद्दू के घर अपना तीनों बच्चा लेकर आ गया, कुछ दिन तलब तो वो हमको बड़ा चाओ से रखा, फिर लगा दिया भट्टी के काम में, मैं नसादर और गुर सडा के दारू बनाने लगी, और वो हराम खोर राद दिन जुआ खेलने को लगा, बात को पता लगा एक रंडी पन रखेली होती उसकी, वही अख़्ा राद दिन पढ़ा रहता, जगड़ा करने से भढ़वा मेरी चुटाई करता, कितना दुख रोए सद्दू ने मेरे दोनों चोकरों को दारू पहुचाने के काम में भिड़ा दिया, एक रोज दोनों मोटर का ट्यूब में दारू भड़कर अंधेरी स्टेशन का पिछू एक होटल में पहुचाने गया होता, तब ही पुलिस का हाथ पढ़ गया और वो कुत्रा जामिन के व वाली जोपर पिट्टी में एक रिष्टे की भावज थी उसी के पास, भावज बड़ा-बड़ा बिल्डिंग में कच्रे वाली का काम करती थी, मैंने भी पेट पालने के लिए दो-चार घर पकड़ लिये, बाद में खबर लगा था, सद्दू को सालवर का तड़ी पार मि है, सैसा बगल वाली फ्लैट का दर्वाजा खुलने से हमारी बातचीत में व्यवधान पड़ा, अंजा एका एक खामोश हो गई, फ्लैट के मालक मिस्टर पंजवानी बाहर निकल रहे थे, अंजा बड़े सहज भाव से चुप, चुप चाप अन्य घरों की और बढ़ती जी मैं करीब तीन महीने के लिए यॉरप की यात्रा पे था, अच्छा, मैंने स्वर में भरसक विसमें भर कर कहा, वो मुस्कुराते हुए लिफ्ट की तरफ बढ़ गए, उनके जाते ही अंजा दर्वाजे से बाहर प्रतीक्षा करते कचरों के डब्बों की उपेक्षा कर, पुना मेरे करीब आकर खड़ी हुई, बाई, उसका स्वर मेरी और जुकता हुआ अचानक फुसुसाहत में बदल गया, बाहर भीहर कहीं नहीं गया था, तीन महीना जेल काटके आया ये साब मालूम क्या, क्या, उसकी करुन कथा से अभिबूत मेरा हरिदै, एका एक किसी सं से नहीं खेज घटना को लेकर तीर उसकता में परिवर्तित हो उठा, बहुत बड़ा स्मगलर है ये, पकड़ा गया था, बचा नहीं, तुमको पता नहीं, नहीं, मेरे विसमे का पारावार नहीं था, बहुत उचा-उचा लोग रहता आपके पडोस में, चौतिस लंबर व उनका घर का कचरे के साथ बहुत सारा फैमिली प्लानिंग पड़ा रहता है, क्या बोलेगा, ची, ग्रिना से मुह बिचगा कर उसने जैसे किसी से तरस्त होकर नाक सकोड़ी, तुम्हें ये बाते कैसे मालूम पड़ जाती है, मैंने अचरच से पूछा, जबकि मैं बडोस म बात करती, कचरा के साथ बहुत सारी बातें लोग खुदी बाहर फेक देता है, मेरा मन उसकी कुषागरता पर हत्प्रव उठा, कैसी आत्मविश्वास से पगी औरत है, कितनी तेज बुद्धी, कितने आंधी तुफाज जेले, मगर चीच-चीच कर भी लड़ाई लड़ आज वो घंटी नहीं बजी, ना वो लहकदार आवाज ही सुनाए पड़ी, जिसकी मुझे बेचैनी से प्रतीक्षा रहती थी, घंटी तो बजी थी, और कच्रे के लिए पुकार भी आई थी, लेकिन घंटी का अंदाज रोजवाला नहीं था, आवाज किसी आदमी की थी, म अपनी जिग्यासा कोशिश करके भी दबा नहीं सकी, प्रत्युत्तर में बूडे ने बुरा सा मूँ बनाया और कटाक्ष बरे स्वर में बोला, तबियत क्या बीवी जी, उसकी एक के साथ नहीं निभी, दस के साथ क्या निभेगी, फिर आदमी और जगा बदल लेने से जि सोड़ गया, अंजा ने ताव में कुछ खापी लिया, वाडिया एस्पताल में पड़ी है, अभी तक होश नहीं आया है, मुझे उसके मरद ने बदले में काम सम्हालने के लिए भेजा है, सुनकर मैं अवाख होठी हूँ, काम में मन नहीं लग रहा, दिमाग में निरंतर ब अन्यराब